हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने Kitchen Treats में। आज मैं आपके लिए कुछ अलग सी रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे बनाने का तरीका, सर्व करने का तरीका, इसका टेस्ट सभी कुछ औरों से अलग है। इतनी विशेषताएं होने के बाद भी आप इसे बहुत ही आसानी से घर पर बेसिक इंग्रेडिएंट से बना सकते हैं। ये हैं चटपटे रोल्स, सुनते ही मुंह में पानी आ जाएगा। ये रोल्स इतने क्रिस्पी और मज़ेदार होते हैं कि अगर आपने इन्हें एक बार खा लिया तो दोबारा खाने से खुद को रोक नहीं पाएंगे। तो चलिए इन्हें बनाना शुरू करते हैं। रोल्स बनाने के लिए एक लेंगे बर्तन, जिसमें लेंगे एक कप मैदा और एक कप आटा। यहाँ मैं दोनों को बराबर मात्रा में ले रही हूँ। अब इसमें डालेंगे दो चम्मच ऑयल और आधा चम्मच नमक। इसे मिक्स कर लेंगे। ऑयल मिक्स हो गया है। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी मिलाकर इसका एक चिकना डो बना लेंगे। इस डो को ना तो ज़्यादा सॉफ्ट बनाएंगे और ना ज़्यादा टाइट। थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसे गूंद लेंगे। जैसे रोटी के लिए आटा गूंद कर तैयार करते हैं, ठीक उसी तरह हमें इसके लिए डो बनाकर तैयार करना है। रेसिपी को आगे बढ़ाने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द ही सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे हमारे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। अब देखिए आटा तैयार हो गया है। अब इस पर थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे, जिससे ये ऊपर से ड्राई ना हो जाए। अब इसे पाँच मिनट के लिए सेट होने रख देंगे। जब तक हमारा आटा सेट हो रहा है तब तक इसके लिए और तैयारी कर लेते हैं। यहाँ मैंने लिए हैं चार मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू। सबसे पहले इन्हें छील लेंगे। सभी आलूओं का छिलका हटा लेंगे। छिलका हटाने के बाद लेंगे एक ग्रेटर और इन सारे आलूओं को ग्रेट कर लेंगे। ग्रेट करने से आलू एक सा हो जाता है और इसमें कोई गांठें नहीं रहती हैं। सभी आलू को ग्रेट करने के बाद मैंने यहाँ 150 ग्राम पनीर लिया है। इसे भी उसी बाउल में ग्रेट कर लेंगे। आलू और पनीर की मात्रा को आप अपने अनुसार घटा बढ़ा भी सकते हैं। पनीर ग्रेट हो गया है तो अब इसमें डालेंगे एक चौथाई कप हरा धनिया, एक चम्मच अदरक का पेस्ट, आधा चम्मच अमचूर पाउडर, आधा चम्मच चाट मसाला और एक चौथाई चम्मच नमक। अभी इसमें हम हल्का नमक ही डालेंगे क्योंकि आटा में भी हम नमक को डाल चुके हैं। इसी के साथ एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर। मिर्च की मात्रा को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। आधा चम्मच जीरा पाउडर। अब सभी को मिक्स कर लेंगे।
आप अगर इसमें प्याज डालना चाहें तो प्याज भी बारीक काट कर डाल सकते हैं। अब मिश्रण बनकर तैयार है, इसे एक तरफ रख देते हैं। अब लेंगे एक कटोरी, इसमें लेंगे एक चौथाई कप मैदा। इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी मिलाकर एक स्लरी तैयार कर लेंगे। पानी थोड़ा-थोड़ा करके ही मिलाएं, इसमें कोई लम्स नहीं रहने चाहिए। इस स्लरी को ज़्यादा पतला नहीं करना है। इसमें आप पानी को थोड़ा-थोड़ा करके ही मिलाते जाएं और चम्मच से चलाते जाएं, इससे गांठें नहीं पड़ेंगी। देखिए स्लरी बनकर तैयार है। इतनी पतली स्लरी बनाकर हमें तैयार करनी है। इसे एक तरफ रख देते हैं। अब हमारा आटा अच्छे से सेट हो गया है। इसे एक बार और गूंद लेते हैं। आटा को पाँच मिनट रख देने से ये स्मूथ और सॉफ्ट सा हो गया है। तो अब इससे थोड़ा सा आटा लेकर इसे चिकना कर लेंगे और इसकी लोई बना लेंगे। लोई को चिकना बनाएंगे। लोई बनाने के बाद इसे चकले पर बेल लेंगे। इसमें ज़्यादा सूखा आटा नहीं लगाएंगे। अगर ज़रूरत लगे तो थोड़ा सा सूखा आटा लगा सकते हैं। इसे सभी तरफ से एक सा बेलेंगे, कहीं पतला या कहीं मोटा नहीं रखना है। इसे गोल बेल लेंगे। अब लेंगे एक तवा, तो इस पर इन बेली हुई रोटियों को एक एक करके सेंक लेंगे। इसे पूरी तरह नहीं सेकेंगे, हल्का ही सेकेंगे। जब एक तरफ से ये हल्का सिक जाए तो इन्हें पलटकर दूसरी तरफ भी थोड़ा सा सेंक लेंगे। यूँ समझिए इन्हें अधपका सा सेकना है। इसी तरह सभी रोटियों को सेंक लेंगे। इसमें आपको ये ध्यान रखना है कि इन्हें इकट्ठा बेल कर ना रखें। थोड़ी सी रोटियां बेलने के बाद इन्हें सेंकते जाइए, क्योंकि इकट्ठी बेल कर रखने से ये चिपक जाएंगी। अब देखिए मैंने यहाँ सारी रोटियां सेंक कर रख ली हैं। तो अब एक रोटी को लेकर इस पर आलू और पनीर की फिलिंग जो हमने बनाकर रखी थी उसे फैला देंगे। इस तरह इस फिलिंग को रोटी के ऊपर एक सा फैला देंगे। फैलाने के बाद रोटी को इस तरह पलटकर इसका एक रोल बना लेंगे। इस तरह से इसका एक टाइट रोल बनाना है और इसके आखिरी कोने को मैदा की स्लरी से चिपका देंगे। ये मैदा की स्लरी ग्लू का काम करती है। इसी तरह एक एक रोटी को लेकर इस पर फिलिंग की सामग्री को स्प्रेड कर देंगे और इनका टाइट रोल बनाकर तैयार कर लेंगे। इस तरह इसके सारे रोल बना लेने हैं।
अब लेंगे एक पैन, इसमें लेंगे ऑयल। ऑयल के गर्म हो जाने पर एक एक रोल को लेकर पहले इसके दोनों किनारों को मैदा की स्लरी में डिप कर लेंगे और फिर ऑयल में फ्राई होने के लिए डाल देंगे। स्लरी में डिप करने से इनके अंदर की फिलिंग फ्राई करते समय निकलती नहीं है। इसी तरह एक एक रोल को लेकर इनके किनारों को स्लरी में डिप करके ऑयल में डालते जाएंगे। एक बार में जितने रोल आसानी से सिक जाएं उतने ही रोल हमें ऑयल में डालना है। जब ये एक तरफ से फ्राई हो जाएं और इनका कलर गोल्डन ब्राउन सा हो जाए तो इन्हें पलट देंगे और दूसरी तरफ भी फ्राई कर लेंगे। फ्राई होने के बाद ये ऊपर से क्रिस्पी हो जाते हैं। आपको ये ध्यान रखना है कि इन्हें हाई फ्लेम पर फ्राई नहीं करना है, क्योंकि तेज़ आंच पर सेकने से इनका कलर तो ब्राउन हो जाएगा लेकिन ये क्रिस्पी नहीं होंगे और ठंडे होने के बाद ये और ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएंगे। अब देखिए रोल्स फ्राई हो गए हैं, इनका कलर भी ब्राउन सा हो गया है, ये क्रिस्पी भी हो गए हैं। तो अब इन्हें निकाल लेंगे और बचे हुए रोल्स को भी इसी तरह गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। सभी रोल्स फ्राई हो गए हैं, ये ऊपर से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी हैं। इसकी क्रिस्पनेस को तो आप इस तरह से देख सकते हैं। अभी ये डिश पूरी नहीं हुई है, आप इन्हें ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन मैं इन्हें एक अलग टच देने वाली हूँ। अब इन रोल्स को कट कर लेंगे। इन्हें बराबर पीसेस में इस तरह काट लेंगे। कट करने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि इन्हें कैसे सर्व करेंगे। ये रोल्स इतने ज़्यादा टेस्टी बनते हैं कि आप अगर इन्हें एक बार खा लेंगे तो समोसे खाना भूल जाएंगे। इन्हें सर्व करने के लिए मैंने लिया है थोड़ा दही, जिसे अच्छे से फेंट लिया है और इसमें नमक और मिर्च डाल दी है। थोड़ी सी इमली की मीठी चटनी, थोड़ी सी हरे धनिया की चटनी। इसके अलावा बारीक कटे हुए सलाद, जिसमें मैंने लिया है प्याज, टमाटर और बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अब इन रोल को रखेंगे एक सर्विंग प्लेट में। अब जैसा आपका मन चाहे इस पर चाहे हरे धनिया की चटनी डालिए, चाहे खट्टी मीठी इमली की चटनी। थोड़ा सा डालिए इनके ऊपर दही और ऊपर से सजाइए इन्हें प्याज और टमाटर से। ये चटपटे रोल्स खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। प्याज टमाटर से सजाने के बाद ऊपर से डालिए थोड़ा सा चाट मसाला।
और काली मिर्च। अगर आप ज़्यादा तीखा पसंद करें तो इस पर डालिए चिली फ्लेक्स। बस तैयार हैं हमारे खट्टे मीठे तीखे चटपटे रोल्स। ये ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी और खाने में तो इनके क्या कहने, देखते ही मुंह में पानी आ जाएगा। जो एक बार खाएगा बार बार इन्हें खाना चाहेगा। आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी? अगर पसंद आए तो लाइक करें और अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को भी शेयर करें। और ऐसी ही नई नई रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।